तो हेलो वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है पारस सिंह एंड आप देख रहे हैं PARAS OFFICIAL यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में एक छोटा सा अपडेट आया बीजीएमआई के अंदर जो कि मैं आपको दिखाऊंगा एंड उसी के साथ साथ कुछ बातें करेंगे हम। एंड आप मेरी बातें ध्यान से सुनना, अगर आप थोड़ा सा निराश हो रहे हो तो आप एक छोटी सी उम्मीद की किरण जरूर लेके जाओगे इस वीडियो के बाद, क्योंकि आपको मैं कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा जिसके बाद आपका दिल थोड़ा सा तो खुश होगा ही। सबसे पहले चलते हैं हम क्रेट के ऊपर। तो यहां पर क्रेट के ऊपर जाने के बाद आप देखोगे 75 दिन का टाइमर आ रहा है। एंड आपने पिछले 6 या फिर 8 महीनों से देखा होगा कि हर बार जब भी 10 दिन या 15 दिन या 20 दिन रह जाते हैं क्रेट खत्म होने में, तब बीजीएमआई वाले डेट बढ़ा देते हैं। और ये इन्होंने शेड्यूल में लगा रखा है, तो मतलब ऑटोमेटिकली डेट बढ़ेगी ही बढ़ेगी। इसका अनबैन से कोई लेना देना नहीं है जहां तक मुझे पता है। बाकी आपका क्या कहना है मेरे को कमेंट करके बताना। कुछ बंदे इस डेट के बढ़ने से सोच रहे हैं कि शायद अगले महीने के जो हिंट मिल रहे हैं, क्या पता गेम अगले महीने भी अनबैन ना हो। तो देखो, उम्मीद के ऊपर दुनिया कायम है। अगर हम उम्मीद ही छोड़ देंगे तो भाई कुछ नहीं हो सकता ना फिर तो उसके बाद। अब अगर आप इस डेट के बढ़ने को अनबैन से कंपेयर कर रहे हो तो मेरे हिसाब से इसका कोई लॉजिक बनता नहीं है, क्योंकि ये जो डेट बढ़ाई जाती है ये इसीलिए बढ़ाई जाती है ताकि ये जो क्रेट दिख रही है वो दिखनी बंद ना हो जाए। क्योंकि यहाँ पर अगर क्रेट एक्सपायर हो जाएगी तो यहाँ पर प्रीमियम क्रेट में कुछ भी नहीं दिखेगा, क्लासिक में कुछ नहीं दिखेगा, सप्लाई में कुछ नहीं दिखेगा और गेम के और एल लग जाएंगे, पहले से तो लगे ही हुए हैं और लग जाएंगे। एंड दूसरी बात, यहाँ पर चलते हैं हम सीजन पे। सीजन पे जाने के बाद आप डेट देखोगे तो यहाँ पर 1 जून की डेट कर दी गई है सीजन की, मतलब कि ये जो सीजन है अब 1 जून तक चलेगा। तो अब इस चीज को भी देख के काफी सारे बंदे सोच रहे हैं, जो इतने बड़े-बड़े यूट्यूबर है, डायनमो, स्काउट, मोटल, थग, सोल की जितने भी मेंबर हैं, ठीक है, उसके बाद गोडल के जितने भी मेंबर हैं, जितने भी इंडिया के टॉप प्लेयर हैं, सब तो झूठ नहीं बोलेंगे ना। एक यूट्यूबर झूठ बोल सकता है, दो यूट्यूबर झूठ बोल सकते हैं, सारे के सारे यूट्यूबर थोड़ी झूठ बोल सकते हैं। आपने पिछले 10-15 दिनों में देखा होगा जितने भी बड़े से बड़े यूट्यूबर हैं सबने बोला है कि मार्च और अप्रैल में कुछ ना कुछ आएगा, ठीक है, चाहे वो अनबैन की न्यूज आए, चाहे वो रीलॉन्चिंग से रिलेटेड कोई न्यूज आए या फिर कोई ट्रेलर आए, ठीक है, सबने बोला है कुछ ना कुछ होने वाला है। तो सब बंदे तो बिकाऊ नहीं है ना, सब बंदों को थोड़ी क्राफ्टन वाले खरीद लेंगे फेक न्यूज डालने के लिए या फिर हाइप बनाने के लिए। तो थोड़ा सा वेट करो, ये जो डेट बढ़ी है ये शेड्यूल में होता है, ठीक है। जब भी कोई सर्वर के अंदर शेड्यूल लगाया गया होता है ना कि इतने दिन पे इतना टाइमर हो जाना चाहिए, जैसे कि जब भी कोई इवेंट आता है तो वो उसी दिन इवेंट क्रिएट नहीं किया जाता, जब इवेंट आने वाला होता है उसकी जो तैयारी है वो पहले से हो जाती है। आपने देखा होगा जब भी रॉयल पास आने वाला होता है उसके एक महीने पहले ही लीक्स आ जाती है, क्योंकि वो शेड्यूल में डाल देते हैं ये चीजें आगे होंगी, ठीक है। तो ये सर्वर के बिहाइंड बहुत सारी चीजें चलती रहती हैं। इस डेट का अनबैन से कोई लेना देना नहीं है, जहां तक मुझे नॉलेज है, जहां तक मुझे पता है। बाकी आप वेट करो, इस 0.1 MB के अपडेट के बाद काफी सारे बंदे उदास हो गए थे, तो मैं उनको यही बोलना चाहूंगा एक महीना और वेट कर लेते हैं। अगर एक महीने बाद गेम नहीं आती है तो मैं खुद ही इसको छोड़ दूंगा खेलना। मैं भी सुन सुन के पक गया हूं कि भाई अब गेम आएगी, अब गेम आएगी, अब गेम आएगी। मुझे भी दुख होता है क्योंकि देखो मेरा तो ये कंटेंट है, मेरा तो चैनल ही BGMI के ऊपर है। अगर मैं कोई दूसरी वीडियो डालता हूं उस पर मेरे को इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलता नहीं है। अगर गेम नहीं आती है तो सबसे ज़्यादा लॉस मेरा ही होगा, ठीक है ना। 11 से 12 लाख बंदे जुड़े हुए हैं इस गेम की वजह से ही जुड़े हैं। तो अगर मैं कोई दूसरी चीज़ डालता हूं तो भाई मेरे को रिस्पॉन्स ही नहीं अच्छा मिलता। मैंने कितना कुछ नया करने का ट्राई किया है इस चैनल के ऊपर, बट रिस्पॉन्स नहीं मिलता। फिर घुमा फिरा के मुझे गेम की वीडियोस ही डालनी पड़ती है। मैं अपना चैनल तो बर्बाद नहीं कर सकता ना, इस वजह से मैं इतना ही बोलूंगा कि भाई जितना आप वेट कर रहे हो ना गेम का, उससे ज़्यादा मैं वेट कर रहा हूं, क्योंकि मैं इस गेम से कमाता भी हूं। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। जो बंदे निराश हो गए थे देख के कि 75 दिन फिर से वेट करना पड़ेगा, तो ये शेड्यूल में होता है, इसका कोई लेना देना नहीं है अनबैन से। तो टेंशन मत लो, जैसे ही कोई अच्छी न्यूज़ मिलेगी आशा करता हूं तभी मैं दोबारा वीडियो डालूंगा। तब तक हम कुछ ना कुछ न्यू ट्राई करेंगे, रिस्पॉन्स मिले ना मिले। बाकी आपका क्या कहना है इस टॉपिक के ऊपर मेरे को कमेंट करके बताना। बाकी इतने सारे यूट्यूबर, इतने बड़े बड़े यूट्यूबर, कम से कम नहीं तो 40 से 50 यूट्यूबर्स ने बोला है कि मार्च से अप्रैल के अंदर कुछ ना कुछ होने वाला है, तो सब तो झूठ नहीं बोलेंगे ना यार। तो वेट करो, कुछ ना कुछ जल्दी होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्या पता नेक्स्ट वीडियो तक अच्छी न्यूज़ आ जाए कोई, तो मज़ा आ जाए। बाकी नहीं तो वीडियो तो आएगी ही आएगी, चाहे किसी और टॉपिक पे आए। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।